साथियों नमस्कार। ट्रिपल सी एग्जाम में अक्सर पूछे जाने वाले टॉप 50 क्वेश्चंस आज की इस क्लास में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, यानी आज की इस क्लास में लगेगा प्रश्नों का अर्धशतक। जी हाँ दोस्तों, जो क्वेश्चंस ट्रिपल सी एग्जाम में हर बार देखने को मिलते हैं, ऐसे क्वेश्चंस का कलेक्शन आज की इस क्लास में आपके लिए मैं लेकर आया हूं। तो जिनका भी ट्रिपल सी का एग्जाम है वो इस क्लास को लास्ट तक जरूर अटेंड करें। साथ ही साथ एग्जाम से पहले आप सभी लोग abhay excel computer की ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास को देखना मत भूलिएगा। ट्रिपल सी की क्लासेस आप यूट्यूब पर उठा के देखेंगे तो यहाँ आपकी क्लास सारी रिकॉर्ड को तोड़ चुकी है। सबसे ज्यादा फेमस अगर कोई क्लास है तो वो abhay excel computer की ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास है, क्योंकि ऐसी क्लास मैंने बनाई है जो आपको ट्रिपल सी एग्जाम में 100% टॉप कराने में सक्षम है। तो इस क्लास को आप जरूर देख लीजिएगा। और ट्रिपल सी एग्जाम में प्रेजेंट टाइम पर Libreoffice के काफी सारे यूनिक क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, जिनका कलेक्शन मैंने ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास जो कराई है Libreoffice की, उसमें उसको दिया है। इसके अलावा अगर आपको पीडीएफ की आवश्यकता है तो वीडियो के नीचे हमारी टॉप 2100, 2100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पीडीएफ की लिंक दी गई है, वहां से आप उसको डाउनलोड करिए, पढ़िए और ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप करिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमसे व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम कहीं पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं, वहां पर आपको इंस्टेंट सोल्यूशन मिल जाएगा। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है abhay excel की class. Let's begin in this topic. पहला क्वेश्चन है I E E E 802.5 क्या है? इन सभी क्वेश्चंस को आप सभी लोग मॉक टेस्ट के रूप में लेते रहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर्स देते रहिए। वीडियो के लास्ट में आप जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। अब यहां पर बात की गई है I E E E 802.5, ये क्या है? टोकन बस है, ईथरनेट है, टोकन रिंग है, या फिर इनमें से कोई नहीं? बताइए। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यह टोकन रिंग है। ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब next, W LAN stand for web based LAN, true या फॉल्स? क्या डब्ल्यू लैन का full form web based LAN होता है?
तो यह आपका बिल्कुल गलत है, ठीक है ना, क्योंकि W यहां पर किसको रिप्रेजेंट करता है? वायरलेस को रिप्रेजेंट करता है। इसको हम वायरलेस लैन के नाम से भी जानते हैं। और लैन का फुल फॉर्म क्या होता है यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो लैन का फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, निम्न में से एक स्लाइड पर विभिन्न एनिमेशन लागू करने का आसान तरीका निम्न में से कौन सा है? मीन्स अगर आप एक स्लाइड पर कई सारी एनिमेशंस को लगाना चाहते हैं तो उसके लिए किसका उपयोग करेंगे जिसके द्वारा सिंपली आप एनिमेशंस लगा पाएं। कस्टम एनिमेशन टेक्स्ट पैन में इफेक्ट लागू करें, एनिमेशन स्कीम लागू करें, एनिमेटेड क्लिप आर्ट के साथ बुलेट को कस्टमाइज अनुकूलित करें या उपरोक्त सभी। Which of the following is the easiest way to apply different animation to a slide? Apply effect to custom animation text panes, apply animation scheme, customize the bullet with animated clip art या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एनिमेशन स्कीम को लागू करें, मीन्स अप्लाई एनिमेशन स्कीम। इसके माध्यम से आसानी से आप एक स्लाइड पर कई सारे एनिमेशंस लगा सकते हैं। अब नेक्स्ट, हैकर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो आपको अनुमति के बिना आपके कंप्यूटर को एक्सेस कर सकता है। बताइए, क्या हैकर्स एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो हमारी अनुमति के बिना हमारे कंप्यूटर को एक्सेस कर सकता है? ट्रू या फॉल्स? तो यहां पर इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी फॉल्स, क्योंकि देखिए हैकर क्या है, एक पर्सन होता है, ना कि कोई सॉफ्टवेयर। और यहां पर कहा गया हैकर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है, तो बिल्कुल गलत है। अब नेक्स्ट, किस प्रोटोकॉल के पास ऐसा गुण है जो मेल संदेश को अपलोड करने की अनुमति देता है? S N M P, I M A P, P O P three या H T T P. Triple C exam में इन सभी के फुल फॉर्म भी पूछे जाते हैं। एस एन एम पी का फुल फॉर्म क्या है, यह कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका फुल फॉर्म होता है सिंपल नेटवर्क मैनेजमेंट प्रोटोकॉल। क्या होता है? सिंपल, नोट कर देते हैं यहां पर, नेटवर्क मेंट प्रोटोकॉल, ठीक है ना। ऐसे ही I M A P का फुल फॉर्म क्या होता है, यह भी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो I M A P का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। क्या होता है? इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल, ठीक है ना। ये किसका प्रोटोकॉल है? ईमेल का प्रोटोकॉल होता है। ऐसे ही पीओपी थ्री का फुल फॉर्म क्या होता है? पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। क्या होता है? Post office protocol. ऐसे ही एचटीटीपी का full form hyper text transfer protocol, ठीक है, ट्रांसफर प्रोटोकॉल याद कर लीजिएगा, ये सभी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहां पर पूछा गया है कि किस प्रोटोकॉल के पास ऐसा गुण है जो मेल संदेश को अपलोड करने की अनुमति देता है। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा I M A P, internet message access protocol. Email download करने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं? तो मेल डाउनलोड करना है, उसके लिए हम उपयोग करते हैं पीओपी थ्री का। मेल रिसीव करने के लिए पीओपी थ्री का। अब नेक्स्ट, रोबोट एक कृत्रिम उपकरण है जो मनुष्य जैसा कार्य करता है। बताइए, क्या रोबोट एक कृत्रिम उपकरण है और मनुष्य की तरह कार्य करता है? तो बिल्कुल सही बात है, ठीक है ना। रोबोट एक कृत्रिम उपकरण है और मनुष्य के जैसा ही कार्य करता है। आप देखते हैं ना एआई, एआई को आपने सुना होगा। एआई का फुल फॉर्म क्या होता है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जो मशीनों को बुद्धिमान बनाने का कार्य करता है। अब नेक्स्ट, वह स्थान जहां सभी प्रकार के ईमेल संदेश व्यवस्थित होते हैं उसे क्या कहते हैं? बताइए। ऐसा स्थान जहां सभी प्रकार के ईमेल संदेश व्यवस्थित होते हैं उसे जानते हैं हम मेल बॉक्स के नाम से, ठीक है ना। मेल बॉक्स जो आपके इनबॉक्स और आउटबॉक्स से मिलकर बना होता है। आउटबॉक्स में जो मेल जा रही हैं वह स्टोर रहती हैं, सेंट बॉक्स में जो मेल भेजी जा चुकी है वह स्टोर रहती है, इनबॉक्स में जो मेल प्राप्त हो रही है, जो रिसीव हो रही है वह स्टोर रहती है। अब next, Bootstrap is used for. Bootstrap का उपयोग निम्न में से किसके लिए करते हैं? वेब एप्लीकेशंस, डाटा, आईओटी या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वेब एप्लीकेशंस के लिए, ठीक है ना, याद रखिएगा। आईओटी का फुल फॉर्म क्या होता है, यह भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो आईओटी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ठीक है। अब नेक्स्ट, यदि आप नहीं जानते हैं कि आप अपने कंप्यूटर में एम एस डॉस का कौन सा संस्करण यूज कर रहे हैं तो आप किस कमांड का उपयोग करेंगे। मीन्स अगर आपको नहीं पता है कि आप एम एस डॉस का कौन सा वर्जन अपने कंप्यूटर सिस्टम में उपयोग कर रहे हैं, अगर आप उसके वर्जन को जानना चाहते हैं तो आप किस कमांड का उपयोग करेंगे? फॉर्मेट, DIR, VER या डिस्क कमांड। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, VER command का उपयोग करते हैं। अब नेक्स्ट, इनमें से कौन सा ब्लॉक डिवाइस है? माउस, प्रिंटर, टर्मिनल या फिर डिस्क? बताइए निम्न में से कौन सा ब्लॉक डिवाइस है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, डिस्क आपका क्या है, एक ब्लॉक डिवाइस है। अब नेक्स्ट, आईएमएपी पीओपी थ्री से ज्यादा सही है। आईएमएपी का फुल फॉर्म क्या होता है, यह भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो आईएमएपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। क्या होता है? Internet message access protocol. POP three का full form post office protocol होता है। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट ट्रू, बिल्कुल सही है। आईएमएपी पीओपी थ्री की तुलना में ज्यादा बेहतर है। अब नेक्स्ट, उपभोक्ता उपभोक्ता के मध्य सामान को बेचता है तो यह किस प्रकार के व्यवसाय के अंतर्गत आएगा? मीन्स जहां पर एक कस्टमर दूसरे कस्टमर के पास सामान को भेजता है या आपस में कोई खरीदारी करते हैं तो वह किसके अंतर्गत आएगा? B to C, C to B, C to C या बी टू सी। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, C to C, क्योंकि जहां पर ग्राहक का संबंध सीधे ग्राहक से होगा वो क्या है, सी टू सी। और यहां पर बोला भी गया था कंज्यूमर टू कंज्यूमर। अब नेक्स्ट, किसी मोबाइल ऐप द्वारा ट्रेन की टिकट बुक नहीं की जा सकती है, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? क्या मोबाइल ऐप के माध्यम से जो टिकट है वो बुक नहीं कर सकते हैं? तो यह बिल्कुल आपका फॉल्स हो जाएगा, ऑप्शन सेकंड is false. अब नेक्स्ट, नेट बैंकिंग में जीएसटी लगता है, बताइए क्या नेट बैंकिंग में जीएसटी का उपयोग होता है? ट्रू या फॉल्स?
तो यह आपका गलत है, नेट बैंकिंग में जीएसटी का उपयोग नहीं होता है, यहां पर यह आपका फॉल्स हो जाएगा। ऑप्शन सेकंड इज राइट। अब next, web browse searching history कहां स्टोर होती है? ब्राउजर में, सर्च इंजन में, कुकीज में या फिर इनमें से कोई नहीं। यहां पर कहा गया है कि ब्राउजिंग सर्च हिस्ट्री ये आपका कहां पर होता है? तो ब्राउजर में स्टोर हो जाता है। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट ब्राउजर। अब नेक्स्ट, किस मेनू में विजार्ड सब मेनू भी होता है? टूल्स, फॉर्मेट, इंसर्ट या फिर फाइल। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहां पर पूछा था विजार्ड का, तो फाइल पे आप जाएंगे, विजार्ड पे आप क्लिक करेंगे तो यहां पर देखिए सब मेनू के अंतर्गत जैसे letter, fax, agenda, document converter, euro converter, address data source, ये ऑप्शंस आपको यहां पर मिलते हैं। तो हमारा क्वेश्चन क्या था कि विजार्ड सब मेनू कहां पर होता है? तो फाइल मेनू के अंतर्गत होता है। ऑप्शन फोर्थ इज राइट। अब नेक्स्ट, क्या ट्विटर में 280 शब्द लिखे जा सकते हैं? बताइए क्या ट्विटर में 280 कैरेक्टर्स आप लिख सकते हैं या फिर नहीं? तो ये आपका बिल्कुल ट्रू है क्योंकि वहां पर अधिकतम 280 कैरेक्टर की ही लिमिट दी गई है। अब next, Linux is a free operating system. क्या लाइनक्स एक फ्री ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो बिल्कुल सही बात है, लाइनक्स आपका ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, अर्थात यह आपका बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। इसका उपयोग करने के लिए कंपनी से कोई लाइसेंस की आवश्यकता भी नहीं पड़ती है। अब नेक्स्ट, फाइल की अनुमति 764 का क्या अर्थ है? हर एक पढ़ सकता है, समूह केवल निष्पादित कर सकता है और मालिक पढ़ और लिख सकता है। दूसरा है हर एक पढ़ सकता है, मालिक सहित समूह लिख सकता है और अकेले मालिक निष्पादित कर सकता है। हर कोई पढ़ और लिख सकता है लेकिन अकेले मालिक निष्पादित कर सकता है। तीसरा है हर एक पढ़ लिख सकता है और अमल कर सकता है। तो फाइल 764 का अर्थ है कि यहां पर पढ़ इसको कोई भी सकता है लेकिन मालिक सहित समूह ही इसमें केवल लिख सकता है और जो सिर्फ ऑनर है वही कोई एडिटिंग कर सकता है। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सेकंड। ठीक है ना, क्लियर, कोई दिक्कत? अब नेक्स्ट, IPv6 कितने बिट का होता है? How many bits is IPv6? बताइए IPv6 में कितने बिट होते हैं? 32 बिट, 64 बिट, 128 बिट या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 128 बिट, क्योंकि IPv6 आपका 128 बिट का होता है। IP का फुल फॉर्म इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। अब नेक्स्ट,
कौन सा कमांड वीआई संपादक में सभी संक्षिप्त रूपों को दिखाता है? वीआई एडिटर क्या होता है पहले आपको यह पता होना चाहिए। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option first A B. Capital और स्मॉल दोनों का ध्यान आपको रखना है, क्योंकि जब वीआई एडिटर में कोई कमांड कैपिटल लेटर में लिखी जाती है तो कभी उसका कार्य चेंज हो जाता है और स्मॉल में इसका कार्य दूसरा हो जाता है। वीआई एडिटर होता क्या है, वीआई का फुल फॉर्म क्या है, यह भी आपको पता होना चाहिए। तो वीआई का फुल फॉर्म होता है विजुअल एडिटर। क्या होता है नोट कर लीजिएगा, विजुअल एडिटर होता है। साथ ही साथ वीआई का उपयोग हम कहां करते हैं, तो जैसे आप सभी लोग नॉर्मली नोटपैड का, नोटपैड प्लस प्लस का, सबलाइम टेक्स्ट एडिटर का उपयोग करते हैं, वैसे ही वीआई एडिटर एक screen oriented text editor program है जिसका उपयोग मुख्यतः यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में किया जाता है। साथ ही साथ लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में भी वीआई एडिटर का उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। तो यहां पर राइट आंसर आप नोट कर लीजिएगा ए बी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पैकमैन का आविष्कार किया गया था। Pacman was invented in, means Pacman का आविष्कार कब किया गया था? 1987, 1980, 1985 या 1990। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। पैकमैन क्या है यह जानना भी आपके लिए जरूरी है, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि पैकमैन क्या है, पैकमैन किसके द्वारा डिजाइन किया गया, पैकमैन के डेवलपर कौन है। तो पैकमैन क्या है, आपका एक जापानीज वीडियो गेम है। क्या है आपका एक जापानी वीडियो गेम है और इसका राइट आंसर होगा यहां पर ऑप्शन सेकेंड 1980। पैकमैन के डेवलपर में सबसे जो मेन नाम है वो आता है नैमको का, ठीक है। इन्होंने और भी इनके साथी थे, सबने मिलकर इसको डेवलप किया था। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या हम Libreoffice इंप्रेस में टेम्पलेट्स स्लाइड हटा सकते हैं? जब आप Libreoffice इंप्रेस को ओपन करते हो तो वहां पर आपको टेम्पलेट मिलता है। आप चाहें तो उन टेम्पलेट का उपयोग कर सकते हैं, अगर आप नहीं चाहते हैं तो आप बिना टेम्पलेट के भी अपनी स्लाइड्स को क्रिएट कर सकते हैं। यहां पर देखिए आप सभी के सामने Libreoffice इंप्रेस ओपन हो रहा है।
इंप्रेस क्या है? आपका प्रेजेंटेशन का एक प्रोग्राम है, जैसे आप एमएस ऑफिस में उपयोग करते थे पावर पॉइंट का, वैसे यहां पर इंप्रेस है। यहां पर देखिए सबसे पहले आपको मिल गया सिलेक्ट अ टेम्पलेट। अगर आप इसमें से कोई टेम्पलेट सेलेक्ट करना चाहते हैं, टेम्पलेट क्या होते हैं? अपने कस्टम पेज होते हैं, ठीक है, मींस पहले से बने बनाए पेज होते हैं, उन्हें ही हम टेम्पलेट्स के नाम से जानते हैं। तो अगर आपको यहां से कोई फॉर्मेट चाहिए तो आप यहां पर क्लिक करके उस फॉर्मेट को इंसर्ट कर सकते हो, स्लाइड का फॉर्मेट वैसे ही हो जाएगा। अगर आप नहीं चाहते हैं तो डायरेक्टली आप फाइल पे जाके न्यू पे क्लिक करके या फिर वहीं पर आप क्लोज कर देते हो उसको, तो भी आपको बिना टेम्पलेट के प्रेजेंटेशन मिल जाता है, ठीक है ना। जैसे यहां पर इसे क्लोज करना है, क्लोज पे क्लिक कर दिया, देखिए बिना टेम्पलेट के स्लाइड हमारी हो गई, ठीक है ना। तो यहां पर यह पूछा गया है कि क्या हम Libreoffice इंप्रेस से टेम्पलेट स्टाइल हटा सकते हैं, तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, एसबीआई द्वारा ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए कौन सा ऐप जारी किया गया है? Which app has been released by SBI for making online payment? SBI Pay, YONO, SBI online या फिर इनमें से कोई नहीं। एसबीआई का फुल फॉर्म भी ट्रिपल सी एग्जाम में पूछता है, सिंपल सा है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अब ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेता है कि एक क्षेत्र की सबसे बड़ी बैंक कौन सी है या किस बैंक की शाखाएं सर्वाधिक हैं, ऐसा क्वेश्चन भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछता है। तो एसबीआई की शाखाएं काफी ज्यादा हैं और सबसे बड़ा क्षेत्रीय बैंक के अंतर्गत भी आपका एसबीआई आता है। और एसबीआई ने ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए लॉन्च किया आपका योनो एसबीआई, है ना। और आप एड्स भी वहां पर सुन पाते हैं, तो योनो है तो क्यों नो है, है ना। अब next, I I N number means I N N का फुल फॉर्म क्या होता है? यहां पर थोड़ी सी मिस्टेक है, यहां पर आई आई एन होगा। बताइए, issue identification number, issuer identification number, issuer identify number या इश्यूअर आइडेंटिटी नंबर, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option second, issuer identification number. अब नेक्स्ट, क्या Libreoffice राइटर के टाइटल बार में दस्तावेज के शीर्षक में फाइल एक्सटेंशन शामिल होता है, ट्रू या फॉल्स? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहां पर देखिए आपके सामने Libreoffice राइटर ओपन है, यहां पर जूम कर लेते हैं, जूम करके आपको दिखाते हैं। यहां पर जाइए तो देखिए ये आपका टाइटल बार है जहां पर लिखा हुआ है अनटाइटल्ड टू dash LibreOffice Writer. Means आपने लिब्रे ऑफिस राइटर ओपन किया है, ये यहां पर लिखा है, लेकिन फाइल का एक्सटेंशन यहां पर इंक्लूड नहीं है, सिर्फ और सिर्फ फाइल का नाम यहां पर होता है। फाइल नेम अगर आपने अभी नहीं दिया है तो वहां पर अनटाइटल्ड वन, अगर दूसरी फाइल है तो टू, तीसरी फाइल है तो थ्री, ऐसे यहां पर आपका लिखा रहेगा। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी फॉल्स, क्योंकि वहां पर एक्सटेंशन नहीं होता है। अब नेक्स्ट, किस प्रोटोकॉल को कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल कहा जाता है? बताइए कौन सा ऐसा प्रोटोकॉल है जिसको कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल कहते हैं? टीसीपी आईपी, एचटीटीपी, एफटीपी या फिर यूजनेट। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, टीसीपी आईपी को कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल कहा जाता है। अब ट्रिपल सी एग्जाम में इससे संबंधित एक प्रश्न यह पूछा जाता है कि इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल कौन सा है, तो इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल टीसीपी आईपी को ही कहा जाता है, या इंटरनेट का मूलभूत प्रोटोकॉल टीसीपी आईपी को कहा जाता है। ट्रिपल सी एग्जाम में इससे संबंधित एक क्वेश्चन यह पूछा जाता है कि टीसीपी आईपी का फुल फॉर्म क्या है, तो टीसीपी आईपी का फुल फॉर्म होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। क्या होता है? Transmission control protocol. और आईपी का फुल फॉर्म भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछता है कभी-कभी, तो इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। दोनों को याद रखिएगा। एचटीटीपी का आप जानते ही हैं, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, और एफटीपी का फुल फॉर्म होता है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या होता है? File transfer protocol. अब नेक्स्ट, फेसबुक में एक यूजर सिर्फ एक ही पेज का एडमिन हो सकता है। बताइए क्या फेसबुक में अगर कोई पेज आपने बनाया है, जैसे आपका अपना फेसबुक पेज है abhay excel computer, आप यहां पर इसको फॉलो कर लीजिएगा, तो फेसबुक पेज में एक ही एडमिन हो सकता है, बिल्कुल गलत है। एग्जाम में एक क्वेश्चन कभी-कभी ये पूछता है कि क्या फेसबुक पेज में मल्टी एडमिन हो सकते हैं, तो जी हां बिल्कुल सही है। मल्टी एडमिन का मतलब होता है एक से अधिक एडमिन, ठीक है ना। एक व्यक्ति कई पेजों का एडमिन हो सकता है और एक पेज में कई एडमिन हो सकते हैं, दोनों बातें सही हैं। अब next, PNG stand for, PNG का फुल फॉर्म क्या है बताइए? Portable network graphics, portable new graphics, portable network graphical या फिर इनमें से कोई नहीं। पीएनजी है क्या? तो इमेज का एक प्रारूप है। कभी-कभी ट्रिपल सी एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछ लेता है कि निम्न में से इमेज का सही प्रारूप कौन सा है, तो आप देखते हैं जेपीजी, जेपीईजी, है ना, बीएमपी, पीएनजी, ये सभी क्या हैं, इमेज के ही प्रारूप हैं। नोट कर लीजिएगा, चाहे वो जेपीजी हो, चाहे जेपीईजी हो, चाहे वो बीएमपी हो या जीआईएफ है या पीएनजी है, ये सभी क्या हैं? इमेज के ही प्रारूप हैं, ठीक है ना, याद रखिएगा। और यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स, ठीक है, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, क्या हम डिस्प्ले सेटिंग से टेक्स्ट साइज बदल सकते हैं? Can we change the text size from display setting, true या फॉल्स? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो बिल्कुल सही बात है, डिस्प्ले सेटिंग से हम टेक्स्ट के साइज को बदल सकते हैं। ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, सर्वर मींस कौन सा सर्वर नेटवर्क के लिए फाइलों को स्टोर करता है और इन्हें मैनेज करने का काम करता है? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option fourth, file server. File server क्या करता है? नेटवर्क के लिए फाइलों को स्टोर करता है, उन्हें व्यवस्थित करने का काम करता है, कैसे, कहां पर किसका उपयोग करना है, इन सभी चीजों का ध्यान रखता है फाइल सर्वर। अब नेक्स्ट, राइटर की एक्सटेंशन डॉट ओडीएस होती है। बताइए क्या Libreoffice राइटर की एक्सटेंशन डॉट ओडीएस है? सिंपल सा क्वेश्चन है। एक चीज आपको एग्जाम में ध्यान रखना ही है कि कभी-कभी ट्रिपल सी में फॉल्स फर्स्ट में हो जाता है और ट्रू को बी में रख दिया जाता है। अक्सर आपको ट्रू फर्स्ट में और फॉल्स बी वाले मिलता है, इसीलिए आपको ध्यान रखना है। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट फॉल्स, क्योंकि राइटर का एक्सटेंशन क्या होता है? तो राइटर का एक्सटेंशन डॉट ओडीटी होता है। क्या होता है? डॉट ओडीटी। कैल्क का होता है डॉट ओडीएस और इंप्रेस का होता है डॉट ओडीपी। तीनों को आप याद रखिएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जिप फाइल का अर्थ क्या है? What is the meaning of Z I P अर्थात zip file, deleted file, compressed file या फ्रेगमेंटेड फाइल्स या सेफ फाइल्स? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, compressed file. Compressed file क्या होती है? जब किसी फाइल का आकार काफी अधिक होता है और उसे आप छोटे आकार में परिवर्तित करना चाहते हैं तो उसके लिए आप अपनी फाइल को कंप्रेस कर सकते हैं। इसके माध्यम से बड़े आकार की जो फाइल है वो आपकी कम आकार में हो जाती है। बाद में उसे आप अलग-अलग प्रारूप में ओपन कर सकते हैं और अपनी फाइल को प्राप्त कर सकते हैं। अब नेक्स्ट, 200.156.27.8 मीन्स अगर ऐसा लिखा हुआ है तो यह किसका उदाहरण है? डोमेन नेम का, मोबाइल नंबर का, आईपी एड्रेस का या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो मोबाइल नंबर तो है नहीं, आप सभी के पास मोबाइल फोन्स हैं, आप जानते हैं मोबाइल नंबर तो ऐसे होगा नहीं। ये किसका उदाहरण है? आईपी एड्रेस का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? आईपी एड्रेस का, ठीक है ना। आईपी के दो वर्जन्स आपको मिलते हैं, एक मिलता है IPv4 और दूसरा मिलता है IPv6, ठीक है ना। दोनों को याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन Libreoffice इंप्रेस की विशेषता नहीं है? Draw with a pen, printing transparency, printing of speaker notes along with slide या इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, printing of speaker notes along with slide image. Means slide छवियों के साथ स्पीकर नोट्स की छपाई करना यह Libreoffice इंप्रेस की विशेषता नहीं है। अब नेक्स्ट, किसी कंप्यूटर के हार्डवेयर के पते को किस रूप में जाना जाता है? The hardware address of a computer is known as IP address, computer address, MAC address या एनआईसी एड्रेस। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, MAC address. MAC address को मैन्युफैक्चरिंग एड्रेस कहा जाता है। ट्रिपल सी एग्जाम में मैक एड्रेस का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है मीडिया एक्सेस कंट्रोल। क्या होता है? Media access control. अब नेक्स्ट, एचटीटीपी किस प्रकार का प्रोटोकॉल है? बताइए, what type of protocol is HTTP? Stateful, stateless, both या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्टेटलेस प्रोटोकॉल है, ठीक है ना। एचटीटीपी आपका स्टेटलेस प्रोटोकॉल होता है। अब नेक्स्ट, आईएमएपी निम्नलिखित में से किसके द्वारा पेश किया गया था? Mark Crispin, John Postel, Kevin Systrom या इनमें से कोई नहीं। आईएमएपी है क्या? तो आईएमएपी ईमेल का एक प्रोटोकॉल है। फुल फॉर्म इसका होता है इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल, ठीक है। एक क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में यहीं से बन जाता है कि पीओपी थ्री का उत्तराधिकारी कौन सा प्रोटोकॉल है, तो आईएमएपी प्रोटोकॉल ही होता है। और यहां पर यह पूछा गया है कि आईएमएपी प्रोटोकॉल किसने लॉन्च किया या इसकी जो संकल्पना है किसने पेश की थी, तो मार्क क्रिस्पिन ने की थी। Option first is right. अब नेक्स्ट, संपूर्ण लैन नेटवर्क को संक्रमित करने के लिए कौन कुख्यात है? बताइए, निम्न में से ऐसा कौन है जो पूरे लैन नेटवर्क को संक्रमित कर देता है? ट्रोजन्स, वॉर्म्स, बैक्टीरिया या फिर इंसेक्ट। लैन क्या है आप सभी जानते हैं। ट्रिपल सी एग्जाम में लैन का फुल फॉर्म भी काफी पूछा जाता है। लैन का फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क। क्या होता है? Local area network. और यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वॉर्म्स। ठीक है ना, ये पूरे नेटवर्क को आपके संक्रमित करने का कार्य करता है। अब नेक्स्ट, मुद्रक। अब देखिए प्रिंटर को शुद्ध हिंदी में मुद्रक कहा जाता है, तो अगर आप इंग्लिश को नहीं पढ़ेंगे तो आपको दिक्कत हो जाएगी। यहां पर कहा गया है कि मुद्रक की गति मापने की इकाई सीपीएम, एलपीएम और पीपीएम होती है। अब आपको पता होना चाहिए कि सीपीएम का फुल फॉर्म क्या है, एलपीएम का फुल फॉर्म क्या है और पीपीएम का फुल फॉर्म क्या होता है। अभी मैं आपको बता रहा हूं, उससे पहले आप सभी लोग इसका आंसर बताइए। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट ट्रू, बिल्कुल सही बात है। अब इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो सीपीएम का फुल फॉर्म होता है कैरेक्टर पर मिनट। क्या होता है? कैरेक्टर पर मिनट होता है। वैसे ही एलपीएम का फुल फॉर्म लाइन पर मिनट होता है और पीपीएम का फुल फॉर्म पेज पर मिनट होता है। अब ये क्या करता है? प्रिंटर की स्पीड मापता है। देखिए प्रिंटर कैसे मापेगा, एक बार में एक कैरेक्टर प्रिंट कर रहा है तो उसको सीपीएम है ना, और एक बार में एक लाइन एलपीएम और एक बार में एक पेज, तो पेज पर मिनट। यदि हिडन फाइल की संख्या बढ़ती है तो इसकी जांच किस कमांड से होगी? If the number of hidden file increases then which command will check it. यहां पर बात की गई है हिडन फाइल की संख्या की। दोस्तों ट्रिपल सी एग्जाम में लाइनक्स यूनिक्स की कमांड से संबंधित काफी सारे प्रश्न पूछे जाते हैं और यहां पर हिडन फाइल की जांच कौन करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B C H K D S K. Actually C H K D S K जो है ये चेक डिस्क का शॉर्टकट है, ठीक है। चेक डिस्क मींस जो डिस्क को चेक करता है वही चेक डिस्क है, ठीक है, याद रखिएगा। यह एक प्रकार की क्या है, कमांड प्रॉम्प्ट होती है जो स्पेसिफाइड डिस्क को चेक करती है, रिपेयर भी करती है और जरूरत पड़ती है तो यह डाटा को रिकवर करने का कार्य भी करती है, ठीक है ना, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, टीएआर कमांड का प्रयोग निम्न में से किसके लिए किया जाता है? Copy, extract achieve file, new directory या इनमें से कोई नहीं। बताइए टीएआर कमांड का क्या उपयोग है?
टीआर कमांड का उपयोग भी हम लाइनक्स में करते हैं। ये क्या करती है, एक ग्रुप में जो भी फाइल है, कंप्रेस्ड फाइल है या ऐसे कोई फाइल है उसका एक ग्रुप बना के उसको कंप्रेस करती है, किसके रूप में, अचीव फाइल के रूप में। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, extract achieve file. अब नेक्स्ट, लैन में कौन सी टोपोलॉजी नहीं होती है? बस, स्टार, मेश या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो पहले आपको यह पता होना चाहिए कि लैन में कौन-कौन सी टोपोलॉजी होती हैं। लैन में मुख्यतः तीन टोपोलॉजी होती हैं। कितनी? तीन होती हैं। तो ट्रिपल सी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा सकता है कि लैन में मुख्यतः कौन-कौन सी टोपोलॉजी कार्य करती हैं या कितनी टोपोलॉजी कार्य करती हैं। तो तीन करती हैं, कौन-कौन सी? बस, स्टार और रिंग। ठीक है ना, नोट कर लीजिएगा, बस, स्टार और रिंग। और यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, मेश टोपोलॉजी, क्योंकि पूछा गया है कौन सी टोपोलॉजी नहीं होती है। Bus, star, ring, mesh, tree, इन सभी के बारे में प्रीवियस में मैंने एक्सप्लेन करके आपको समझाया है अभी। अब नेक्स्ट, फेसबुक पर किसी संदिग्ध लिंक को क्लिक करना चाहिए। बताइए, क्या फेसबुक में अगर ऐसी कोई लिंक हमें मिलती है जिस पे सस्पेंस है, हम उसके बारे में नहीं जानते हैं कि वो सही है या फिर बेकार है, तो क्या हमें क्लिक करना चाहिए या फिर नहीं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स। हमें ऐसी लिंक पर बिल्कुल भी क्लिक नहीं करना चाहिए। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन समानता का प्रतीक है? Which of the following is a sign of equality? Equal, plus, star या फिर हैश। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो समानता का प्रतीक कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। ठीक है, इक्वल होता है। अब नेक्स्ट, किस ऑपरेटिंग सिस्टम की सहायता से एक साथ कई उपयोगकर्ता कंप्यूटर ऑपरेट कर सकते हैं? Windows, time sharing, MS DOS या फिर इनमें से कोई नहीं। यहां पर विंडोज भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, एमएस डॉस भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है। देखिए, ऐसे ऑपरेटिंग सिस्टम जो मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम होंगे उसमें एक साथ कई सारे लोग कार्य कर सकते हैं। लेकिन विंडोज क्या है आपका? मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, यह सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है, मल्टीटास्किंग होता है। विंडोज में आप एक बार में कई सारे कार्य कर सकते हो, तो ये मल्टीटास्किंग है, लेकिन मल्टी यूजर नहीं है।
वैसे ही एम एस डॉस भी आपका सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम ही होता है। एम एस का मतलब माइक्रोसॉफ्ट और डॉस DOS का फुल फॉर्म होता है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। कभी-कभी ट्रिपल सी में पूछ भी लेता है कि डॉस का फुल फॉर्म क्या है, तो इसका होता है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है ना। अब यहां पर बात की गई है कि कौन ऐसा है या किस ऑपरेटिंग सिस्टम की सहायता से एक साथ कई उपयोगकर्ता कंप्यूटर ऑपरेट कर सकते हैं, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। अब नेक्स्ट, कौन से बॉक्स में कंप्यूटर के केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक घटक होते हैं? बताइए कौन से कंप्यूटर में ऐसे बॉक्स हैं जिसमें कंप्यूटर के केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक घटक होते हैं? मदरबोर्ड, सिस्टम यूनिट, रैम या फिर पेरिफेरल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट मदरबोर्ड, ठीक है ना। मदरबोर्ड में जो ये पूरा सर्किट होता है वो वही है, ठीक है ना। अब next, W W W stand for, W W W का फुल फॉर्म क्या है? World wide worm web, world wide web, world wide web worm या वर्ल्ड वाइड वेब वॉर्म। दोस्तों अगर आपको पता होगा डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म तो आसानी से आप इसका आंसर दे सकते हो। उसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब। यहां पर पूछा है फोर टाइम डब्ल्यू, ये तो आपका होगा नहीं, क्यों? क्योंकि वर्ल्ड वाइड वेब होता है, यहां पर पहले वॉर्म दिया है और यहां पर सिर्फ डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म है, मीन्स ये दोनों ऑप्शन तो आपके राइट हो नहीं सकते। अब यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option fourth world wide web worm. अब next, what is the full name of NIELIT? NIELIT का फुल फॉर्म क्या है? प्रेजेंट टाइम पे जो ट्रिपल सी के एग्जाम्स होते हैं वो नाइलेट के द्वारा ही संचालित होते हैं, ठीक है ना। और आपकी जो क्लासेस हैं ये भी नाइलेट के सिलेबस के अकॉर्डिंग ही चलती हैं, जो नए सिलेबस पे ही बेस्ड है। अब यहां पर आपका ऑप्शन है National Institute of Electronic and Information Technology, National Information of Electronics and Institute Technology, National Information of Electronics and Institute Technique या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका फुल फॉर्म होता है National Institute of Electronics and Information Technology. Option first is right. अब नेक्स्ट, प्रॉपराइटरी सॉफ्टवेयर को ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर भी कहा जाता है। बताइए क्या प्रॉपराइटरी सॉफ्टवेयर को ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर कहते हैं? आपको यह पता होना चाहिए कि ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर क्या होता है और प्रॉपराइटरी सॉफ्टवेयर क्या होते हैं।
ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर वह सॉफ्टवेयर होते हैं जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में अर्थात निःशुल्क उपलब्ध होते हैं, जिनके लिए किसी प्रकार की कोई भी पेमेंट हमें नहीं पेड करनी पड़ती है, किसी प्रकार के लाइसेंस की आवश्यकता नहीं होती है, वह कहलाते हैं ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। और जिन सॉफ्टवेयर्स का उपयोग करने के लिए हमें लाइसेंस की आवश्यकता पड़ती है, कंपनी को पेमेंट करना पड़ता है, उसे कहते हैं प्रोपराइटरी सॉफ्टवेयर। ठीक है, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर के साथ में हमें सोर्स कोड भी मिलता है। अगर हमें प्रोग्रामिंग की नॉलेज है तो सोर्स कोड में बदलाव करके उसे हम अपने अनुरूप बना सकते हैं। और अगर आपको प्रोग्रामिंग की नॉलेज नहीं है तो उसके लिए हमारा दूसरा चैनल है प्रोग्रामिंग ट्यूटोरियल, जिसकी लिंक वीडियो के नीचे दी गई है, वहां से आप प्रोग्रामिंग सीख सकते हो। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स, क्योंकि दोनों बिल्कुल अपोजिट हैं।
तो आज की क्लास में बस इतने क्वेश्चंस। मैं आशा करता हूं कि आज की यह क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर आपको यह क्लास पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ने के लिए abhay excel computer को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें और हर शाम साढ़े सात बजे ट्रिपल सी की क्लास अटेंड करते रहें। जिन्हें भी ई बुक्स की आवश्यकता है वीडियो के नीचे लिंक दिया गया है, क्लिक करिए, डाउनलोड करिए, पढ़िए और ट्रिपल सी एग्जाम टॉप करिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।